अस्सलाम वालेकुम friends and welcome back to my channel Cook and Stitch with Muna. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक और नया tarkashi का design शेयर करूंगी, जिसके लिए सबसे पहले हम डबल धागा जो है वो सुई में डाल लेंगे। और ये देखें, सबसे पहले हमें यहाँ पे आठ धागों के साथ इसे वर्क करना है, यानी आठ धागे हम लेंगे। ऐसे ये देखिए, क्लोज में आपको ज़्यादा लग रहे होंगे लेकिन ये आठ ही हैं। इसमें से आठ में से चार जो हैं सबसे पहले हम उठाएंगे, ये चार धागे ऐसे, ये वाले चार उठाए और जो बाकी के चार हैं उससे नीचे दबाते हुए ऐसे सुई को घुमाएंगे और आगे से बाहर निकाल देंगे। धागा जो है इसे हम पीछे की तरफ ही रखेंगे, आगे की तरफ नहीं रखना, और ऐसे सुई को निकाल लेंगे बिल्कुल आराम से, जैसे हम नॉर्मल निकालते हैं वैसे ही निकालेंगे, इसे ज़ोर से नहीं खींचना। ये देखें, फिर से ये चार धागे मैंने उठाए और नीचे जो चार बाकी रह गए थे वो नीचे दबाए और ये घुमा के सुई इसको यहाँ से ऐसे बाहर निकाल दिया ऐसे, और बिल्कुल आराम से खींचेंगे। ज़ोर से खींचेंगे तो इसके अंदर भल आ जाएगा, इसलिए हमें इसे बहुत ही आराम से खींचना होगा धागे को। और ये देखें, फिर से ये मैंने चार धागे उठाए, इसमें से ये देखें ये चार धागे उठाऊंगी और ये चार दबाते हुए नीचे इसको ऐसे राउंड करूंगी और ऐसे यहाँ से बाहर निकाल दूंगी नीडल को। आप आठ धागों से कम ले सकते हैं, लेकिन अगर आप ज़्यादा लेंगे तो इसके अंदर जो गैप है वो बहुत ज़्यादा बनता जाएगा, जिसकी वजह से इसके अंदर जो सफाई है वो नहीं आएगी। जितना कम आप उठाएंगे उतना ही ज़्यादा ये अच्छा बनेगा। आप सात या आठ धागों के अंदर जब इसे बनाएंगे तो ये बहुत ही अच्छी तरह से होगा। और ये जो इसके ऊपर वाली साइड है ये सीधी साइड है और जो नीचे वाली साइड है वो उल्टी साइड होगी। और आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जिन लोगों ने मेरी zigzag वाली tarkashi की वीडियो को बहुत ज़्यादा पसंद किया था। अगर आप में से किसी ने मेरी वो वाली वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और अगर आप लोगों को ये धागे निकालने की भी वीडियो चाहिए तो वो भी सेपरेट है मेरे चैनल पे, उसका भी लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये देखें, ऐसे इसको पीछे से ये सारा बनता जाएगा, जाली बनती जाएगी, बहुत ही आसान है। ये देखें, ऐसे ये पीछे से सारी जाली बन जाएगी इसकी। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है, मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।